नमस्कार, मैं अनिल मौर्य ए एम एस ट्यूटोरियल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। My dear friends and my dear student, abstract algebra के इस लेक्चर में आज हम tau function को पढ़ने वाले हैं। Tau function एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन है जिसकी हेल्प से हम ABSTRACT ALGEBRA के बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। तो क्या उसकी एप्लीकेशन होगी उसके बारे में बात करूँगा। ऑलरेडी एक tau function के एप्लीकेशन पे मैं बात कर चुका हूँ, बट उसको समझने का हम प्रयास करेंगे। सबसे पहले tau function को हम बात करते हैं, फिर उसके एक एप्लीकेशन पे बात करूँगा, फिर आने वाले कंटिन्यू लेक्चर्स में हम tau function application, Euler function phi के एप्लीकेशन पे फोकस आउट करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल हो तो अपने दोस्तों में ज़रूर आप शेयर कर दीजिएगा उसको। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, सबसे पहले इसके डेफिनेशन को समझते हैं स्टूडेंट कि tau function क्या है। ये कह रहा है कि let n be the positive integers then tau function is the number of positive divisor of n and it is denoted by tau n. कहने का सेंस ये है कि अगर हमको कोई नंबर्स का डिवाइजर फाइंड करना हो, हमको क्या फाइंड करना हो, कोई डिवाइजर फाइंड करना हो, कोई बड़ी संख्या दी हुई हो कि ऐसे कितने नंबर हम फाइंड कर सकते हैं जिससे वो नंबर उस संख्या को डिवाइड करता हो। समझिए, जैसे मान लीजिए टेन है, तो ऐसी कितनी संख्याएँ हो सकती हैं जो उस टेन, टेन को डिवाइड कर सकती हैं, या ट्वेल्व है, ऐसे कितनी संख्याएँ हो सकती हैं जो ट्वेल्व को डिवाइड कर सकती हैं। और इसी तरह हंड्रेड भी हो सकता है, वन थाउजेंड, फाइव हंड्रेड। जब बड़ी संख्याएँ हो तो हमको फाइंड करना थोड़ा सा टफ कार्य होता है कि हम एक एक करके काउंट कैसे कर सकते हैं। उसी के लिए फार्मूला है कि टोटल number of divisor को हम कैसे फाइंड कर सकते हैं कि ऐसी टो-, कितनी टोटल संख्याएँ होंगी जो दिए हुए नंबर्स को डिवाइड करेंगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल स्टूडेंट देखिए, आइए ट्वेल्व को लेते हैं। देखिए ट्वेल्व जो हमारे पास है ना, इसके number of divisors को हमको फाइंड करना है। तो सबसे कौन कौन सी संख्याओं से डिवाइड हो सकता है, वन से, टू से डिवाइड हो सकता है, थ्री से डिवाइड हो गया, फोर से डिवाइड हो सकता है, सिक्स से डिवाइड हो सकता है और ट्वेल्व से। तो थ्री टू सिक्स मतलब सिक्स हो गए टोटल। तो मतलब हम कहेंगे कि tau ट्वेल्व की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी। tau ट्वेल्व की वैल्यू कितनी होगी, सिक्स होगी। अब ये ऐसा इतना आसान तो है नहीं कि बहुत सारे नंबर्स दिए हैं। जैसे हम मान लीजिए फिफ्टीन ले लिया हमने, फिफ्टीन की जगह थर्टी लेते हैं। थर्टी कितनी संख्याओं से डिवाइड हो सकता है, वन से डिवाइड होगा, टू से, थ्री से, फोर से डिवाइड नहीं होगा, फाइव से डिवाइड हो सकता है, सिक्स से डिवाइड होगा, सिक्स फाइव जा, फिर टेन से डिवाइड होगा, फिर किससे डिवाइड हो सकता है, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन से डिवाइड होगा और फिर थर्टी से डिवाइड होगा। टोटल कितने हो गए, तीन, ठीक है, तीन दो पाँच, तीन आठ, मतलब आठ ऐसे नंबर्स हैं जिनसे कि थर्टी डिवाइड हो सकता है। तो tau एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, tau थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, एट हो जाएगी। मतलब tau थर्टी को एट नंबर ऐसे हैं जो कि डिवाइड कर सकते हैं। बट अब स्टूडेंट टफ कार्य है क्योंकि अगर लार्जर नंबर हो तो हमको प्रॉब्लम्स होगी।
तो हमको tau एन के number of divisors को फाइंड करना है। तो देखिए बेसिक क्या फार्मूला है उसके लिए हम बात करेंगे। सिंपल tau एन के बारे में हमको बात करना है तो एन का हम क्या करेंगे, फाइंड करेंगे नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर्स। ठीक, सिंपल हम क्या करने वाले हैं, एन का फाइंड करेंगे, find prime factors, prime factor. ठीक, तो हम मान लेते हैं कि एन इज इक्वल टू जो हमारे पास प्राइम फैक्टर आ गया, मान लीजिए सपोज यहाँ P1 के पावर ए आ गया, ठीक, फिर एक क्वेश्चन P2, P2 ले लिया, P2 के पावर बी आ गया, और एक अंदर ले लिया P3 ले लिया, फिर P3 के पावर सी ले लिया। थ्री नंबर्स ले लिए, और भी ज़्यादा हो सकते हैं, इसे डॉट डॉट करके आगे लिए हैं। तो जो number of divisors है, tau एन की वैल्यूज क्या हो जाएगी, tau एन जो होगा, जो इनके पावर्स हैं इनमें वन ऐड करके हमको मल्टीपल कर देना, मतलब tau एन की वैल्यू हो जाएगी ए प्लस वन, यहाँ पे बी प्लस वन, फिर c plus one and so on. अगर आगे और नंबर हैं तो हम आगे और डिवाइड करेंगे। जैसे हमारे पास tau थर्टी था, थर्टी था, tau थर्टी लेने वाले हैं, इसकी वैल्यूज क्या निकालनी है, तो हमको क्या करना है, थर्टी का, थर्टी का प्राइम फैक्टर्स करना है। तो थर्टी का prime factor two into three into five, two three जा सिक्स, फाइव जा थर्टी, इसके पावर वन, इसके पावर वन और इसके पावर वन, तो tau थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जो tau function है इनके पावर वन है तो मतलब वन में वन ऐड करेंगे, फिर से यहाँ पे वन में वन ऐड करेंगे, फिर से वन में वन ऐड करेंगे, तो कितना हो जाएगा आपका total two into two into two, total आ गया आपका एट। तो देखिए हमने जो फाइंड किया था यहाँ पर एट, ये आ गया total number of divisors eight find out हो गया। तो tau function का यूज हम इसी तरह से करने में सफल हो सकते हैं। ठीक है, आइए और क्वेश्चंस लेते हैं। आइए एक और क्वेश्चंस लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमको निकालना है tau सिक्सटी का, tau सिक्सटी की वैल्यूज हमको फाइंड करनी है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सिक्सटी का फैक्टर करेंगे। तो सिक्सटी का फैक्टर कितना हो सकता है, फोर इंटू फिफ्टीन, पंद्रह चौके साठ। इसको और थोड़ा कर लें तो टू के पावर टू, थ्री, और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका फाइव, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, इनके पावर वन, इनके पावर वन। तो अब tau सिक्सटी की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी, इसके पावर में वन है मतलब टू प्लस वन हो जाएगा, इसके पावर में वन है तो वन प्लस वन हो गया, इसके पावर में वन है तो वन प्लस वन हो जाएगा, तो कितना होएगा three into two into two, तो थ्री टू जा सिक्स, टू जा ट्वेल्व, मतलब ट्वेल्व ऐसे tau नंबर्स होंगे जो कि सिक्सटी को डिवाइड करने वाले हैं। ठीक है, एक बहुत बेसिक सा प्रॉब्लम है, इसी तरह के क्वेश्चंस हमको जनरली करने होंगे। जैसे मान लीजिए हमको करना है कि tau 500 की वैल्यूज हमको फाइंड करनी है, 500, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, फिफ्टी फाइव हंड्रेड का फैक्टर करेंगे, तो छोटा छोटा, जैसे हम इसको कहते हैं फाइव इंटू हंड्रेड होता है। ठीक, अब हंड्रेड का फिर से फैक्टर हम कर सकते हैं फाइव इंटू ठीक है, ट्वेंटी फाइव इंटू फोर, पच्चीस सौ। अब इसको छोटा और ब्रेक कर लिया तो देखिए क्या हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर मतलब ये हो गया फाइव का क्यूब और इंटू टू का स्क्वायर, ये हो गया फाइव हंड्रेड का फैक्टर स्टूडेंट। फाइव हंड्रेड का फैक्टर हो गया तो tau फिफ्टी फाइव हंड्रेड कितना हो जाएगा, सिंपली यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसके पावर में थ्री है तो थ्री प्लस वन कर लेंगे, इसके पावर में टू है तो टू प्लस वन कर लेंगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और फोर सॉरी फोर इंटू यहाँ पे थ्री हो गया तो दैट वैल्यू इज ट्वेल्व। तो फाइव हंड्रेड को डिवाइड करने के लिए ऐसे ट्वेल्व नंबर्स होंगे जो कि फाइव हंड्रेड को डिवाइड करेंगे। इसी तरह तो आप एक लिए चलिए एक दो होमवर्क क्वेश्चन दे दे रहा हूँ, आपको बताना है tau सिक्स हंड्रेड का मान एंड tau एक हज़ार का मान आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। दैट इज़ द बेसिक छोटे से क्वेश्चन, आप इनको ट्राई करिए कैसे कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन उठता है कि व्हाट आ, क्या नंबर ऑफ, देखिए अब इसका है कि एप्लीकेशन क्या है, tau function का application, total number of sub group, total number of sub group हम फाइंड करने के लिए tau function का हम यूज करते हैं। क्या करते हैं, टोटल नंबर का एप्लीकेशन। अगर इसकी बात करें कि एप्लीकेशन जो है, एप्लीकेशन तो एप्लीकेशन ये है कि total number number of sub group, total number of sub group जो है सब ग्रुप ऑफ जेडन, ठीक है, जेडन में total number of sub group find करने के लिए हम इसका जो है tau function का यूज करते हैं। तो व्हाट इज एप्लीकेशन समझ में आ गया। अनदर और एप्लीकेशन होंगे उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू बात करेंगे, बट एक एप्लीकेशन पे मैंने ऑलरेडी बात कर ली क्योंकि इस पर रिलेटेड ऑलरेडी वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूँ, तो आप उसको देख सकते हो। तो बेसिक फंडामेंटल ये है कि tau function का यूज क्या हुआ, total number of sub group find करने के लिए हम जेडन के जेडन में टोटल नंबर ऑफ सब ग्रुप कितने होंगे वो tau function के यूज से के हेल्प से हम फाइंड करते हैं। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये बेसिक क्वेश्चन रहा। अब आने वाले कंटिन्यू लेक्चर्स में हम बात करने वाले हैं एप्लीकेशन प्लस इसी तरह के थ्योरी लेक्चर्स अपलोड होते रहेंगे। So take care, thank you, bye bye, जय हिंद।